खुद पाँच बार विधान सभा जीते तो ससुर गुजरात में साट बार सांसत कौन है कमलनात के राइट हैं कहलाने वाले बाला बच्चन आईए जानते हैं बढ़वानी जिले के राजपुर विधानसभा में पांच बार के विधायक और कमलनाथ के राइठ हैन माने जाने वाले बाला बच्चन फिर से मैदान में है उनका मुकाबला पूर मंत्री देवी सिंग पतेल के पुत्र अंतर पतेल से है बाला बच्चन ने 2018 के चुनाव में अंतर पतेल को मात्र 932 वोटों से हरायत भिलाला अधिवासी बाहुले राजपुर विधानसभा में 2,53,157 मत दाता है जिसमें 1,26,621 पुरुष और 1,26,534 महिला मत दाता है बीजेपी इस बार भी अंतर सिंग पतेल को अपना उमीद्वार बनाई है वो पिछले विधानसभा चुनाव में मामोली अंतर से हार गये थे लेकिन अपनी लगातार सक्रेता सुपदुप में जनता से जुडाओ और आंतरीक सर्वे के चलते उन्होंने यहां से जिकत प्राप्त किया है तीन बार के विधायक और मंतुरी रहे देवी सिंग पतेल के पुत्र अंतर पतेल जिला पंचायत बढ़वानी के अध्यक्ष भी रहे है इनके चचेरे भाई सुबाश पतेल खरगोन बढ़वानी से सांसत भी चुने गए थे राजपुर विधानसभा से वर्दवान विधायक बाला बच्चन को फिर से कॉंग्रेस से अपना प्रत्याशी बनाया है बीई तक सिक्षित बाला बच्चन शुरू से ही कमलनात के साथ जुड़ गए थे और उन्हें अपना गौट फादर मान लिया था 1993 से 2018 तक लड़ी चुनाव में वह चार बार राजपुर से और एक बार पान सेमल से विधायक निर्वाचित हुए केवल 2003 में विधान सबा चुनाव में वह राजपुर के भाजपा के दिवान सिंग पटेल से हार गए थे इसके अलावा भी एक बार खरगोन लोगसबा छेत से चुनाव हार चुके हैं वे कॉंग्रेस में महतपुर पदो पर रहते हुए तमाम चुनाव में कुछ प्रदेशों के सप्रभारी भी रहे हैं उनके ससुर सोम जी भाई डामोर गुजरात के डामों से साथ बार सांसद रह चुके हैं इस तरह से बाला बच्चन छेतर के बड़े पॉलिटिकल सोस बाला बच्चन का वरिष्ट आदिवासी नेता होने पाच बार का विधायक होना कई महतपुर पदों पर काबिज रहने और कमलनाथ के काफी करीबी होने के चलते कॉंग्रेस के बहमत में आने पर आदिवासी मुख्यमंत्री का कार्ट खेल दिया जाता है तो वे कमलनाथ की पहली पसंद होंगे तो ये है कमलनाथ के राइट हैंड कहलाए जाने वाले बाला बच्चन